Good morning everyone, welcome my channel physicskaadda। तो आज हम एक मिनट में ये सीखेंगे कि कंपाउंड microscope के लिए हम रे डायग्राम कैसे बनाते हैं। तो इसको बिल्कुल ध्यान से देखेंगे। देखिए बच्चों, जो कंपाउंड microscope है उसमें जो ऑब्जेक्टिव होता है वो स्मॉलर इन साइज होता है, ठीक है। क्यों होता है? क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लाइट अपर्चर पे क्या करे, स्ट्राइक करे, और जो उसमें आई पीस होता है वो बड़ा होता है साइज में। तो हमने सबसे पहले क्या करना है कि इन दोनों के सेंटर से एक लाइन डाल देनी है यूं, ठीक है, और this is the principal axis, okay. और एक बढ़िया से ये दोनों को हमने क्या कर देना है, इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना है, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर ओ, इसका ओ, ओ डैश, इसका ओ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने क्या रखा है, एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा हुआ है। तो बच्चों आपने क्या करना है, यहाँ पे दो पॉइंट ले लेने हैं अपने मन से, कोई भी जो इनके बीच एक पर्टिकुलर डिस्टेंस हो, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले क्या करेंगे, ऑप्टिकल सेंटर से आप जो इसका ऊपर वाला पॉइंट है वो मिला देंगे सीधे, ठीक है। ऑप्टिकल सेंटर से मिलाएंगे, साथ में इसके साथ मिला देंगे इसको, क्योंकि हमें पता है जब ऑप्टिकल सेंटर से रेज आती है तो बिना रिफ्रैक्शन के निकल जाती है। दूसरा क्या होगा बच्चों, यहाँ से लाइट आएगी <coughs> और इसके बाद क्या हो जाएगी, रिफ्रैक्ट हो जाएगी। तो इसको आपने क्या करना है, दूसरे वाले पॉइंट से मिला देना, ठीक है। जो फर्स्ट है वो सीधे आपका ऑप्टिकल सेंटर से ऊपर वाले पॉइंट को जाएगी और नीचे वाले को आपने क्या करना है, सेकंड वाले पॉइंट को मिला देना, कुछ इस तरह से, ठीक, ओके। तो यहाँ पे इमेज बन जाएगी आपकी एस डैश, ठीक है। इसको अगर आगे बढ़ा दूं इसके साथ तो एंगल क्या बन जाता है, बीटा, ठीक। तो ये इसके लिए क्या हो गया, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस we not, ये इसके लिए क्या हो गया, we not, ठीक है। अब जो ये इमेज बनी है इस लेंस के लिए एज ए ऑब्जेक्टिव का काम करेगी, मीन्स एज ए ऑब्जेक्ट का काम करेगी, ठीक। सो हमें क्या करना है कि हम इसको क्या मान लेंगे, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मान लेंगे, ये वाले डिस्टेंस को, और इसको हमने ले लिया यूई। बाद में हमने बच्चों क्या करना है, फिर एक पॉइंट यहां पर ले लेना है, ठीक है। और फिर क्या करना है, ऊपर वाली को एक बार इससे मिला देना है और एक बार नीचे वाली को इससे मिला देना है, ठीक। और इसको हमें क्या करना है, फिर यहां से इससे मिला देना है। तो ये हमारी क्या बनेगी, फाइनल इमेज बनेगी, ठीक। और इसको अगर मैं थोड़ा और आगे बढ़ा दूं तो और यहाँ पे क्या बना दूं मैं, एक आई बना दूं बच्चों, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, एक सिम कंपाउंड microscope का रे डायग्राम हो गया। और बोर्ड में अगर आपने ये बना दिया तो आपको one and one and half marks मिल जाएंगे, ठीक है। बहुत ईजी है, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो जल्दी से एक दो मिनट में हमने इसमें लिया है, तो दो मिनट में कैसे रे डायग्राम बनाए, तो उसकी ये वीडियो थी।